नमस्कार दोस्तों, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम जानेंगे बड़ी ही एक कॉमन समस्या sore throat. क्या है sore throat, जिसको हम लोकल लैंग्वेज में गले में खराश बोलते हैं। क्या है ये प्रॉब्लम, क्या इसके लक्षण हैं, क्या इसका उपचार है, क्या इसका जो है treatment है। दोस्तों ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर करना ना भूलें एंड जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले जो है नई उपयोगी जानकारी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो, दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे क्या हैं लक्षण sore throat के, गले में खराश के क्या लक्षण हैं। सो, दोस्तों इसके जो कॉमन लक्षण हैं, जैसे खांसी का आना, छींक का आना, बार बार जो है वो गले में वॉइस का चेंजेज होना, जिसको गले का खराश बोलते हैं, फीवर का आना, बदन दर्द होना, हेडेक होना, बुखार का आना, ये सब सामान्यतः कॉमन गले में खराश और sore throat के लक्षण होते हैं। बहुत बार कुछ समय तक जब ये कंटिन्यू चलते रहते हैं तो पेशेंट्स को ईयर पेन और कान में फुलनेस, कान में दर्द, ये समस्या का सामना भी करना पड़ता है। तो ये हैं गले में खराश के कॉमन लक्षण जिससे अपने को पहचाना जा सकता है। आ, इसके बाद सेकंड इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्या इसके कारण हैं गले में खराश sore throat के इम्पोर्टेंट कारण हैं। सो, दोस्तों कुछ तीन चार इसके महत्वपूर्ण कारण हैं। पहला जो है इम्पोर्टेंट कारण है वो है इन्फेक्शन। इन्फेक्शन वो वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। जो कॉमन वायरल इन्फेक्शन होता है वो होता है flu virus, corona virus. So जब वायरल इन्फेक्शन होता है तो पेशेंट को जो कॉमन सिम्टम्स होते हैं, कॉमन लक्षण होते हैं, वो गले में उसको बार बार खांसी का आना है, छींक का आना है, हेडेक होना है, फीवर होना है, आवाज़ में चेंजेज होना है, ये वायरल इन्फेक्शन के लक्षण होते हैं। जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है उसके लक्षण थोड़े अलग होते हैं। उसमें पेशेंट्स को क्या है, गले में दर्द होना है एंड डिफ़िकल्टी इन स्वॉलोइंग, कोई भी चीज़ स्वॉलो करते टाइम उसको गले में दर्द होना है और जो है गले में वाइट पैचेज हैं, रैसेज हैं गले में, वो होना होता है। तो ये जो है वो वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन एक इम्पोर्टेंट कारण है। अब दोनों में कैसे पहचाना जाए कि मैं वायरल इन्फेक्शन से पीड़ित हूँ या बैक्टीरियल इन्फेक्शन से पीड़ित हूँ। दोस्तों अगर कुछ लक्षण जैसे गले के अंदर जो है स्वालो करते टाइम पे कुछ पेन हो रहा है आपको, या गले में या लिम्फ नोड जो ग्रंथि है उसकी स्वेलिंग है, या आपको फीवर है और साथ के अंदर जो है आपको जो है खांसी नहीं है और थ्रोट के अंदर आपको वाइट पैचेज बने हुए हैं, तो ये इंडिकेट करता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को। और अगर ये सब नहीं हो के आपको कंटिन्यू खांसी है, छींके हैं, हेडेक है, ये इंडिकेट करता है वायरल इन्फेक्शन को। तो इन्फेक्शन एक इम्पोर्टेंट जो है वो कारण है।
सेकंड इंपॉर्टेंट जो रीजन है, जो कारण है, वो है एलर्जी। अब एलर्जी आपको हो सकता है कोई खाद्य पदार्थ से हो सकती हो, एलर्जी हो सकता है कोई आपको कोई कॉन्टैक्ट से हो सकती हो, लाइक जैसे हाउस डस्ट है, हाउस डस्ट माइट्स हैं और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एलर्जी हो सकता है आपको पोलन्स के कारण भी हो सकती है। सो एलर्जी भी एक कॉमन रीज़न है गले में खराश का। थर्ड इंपॉर्टेंट रीज़न है एसिडिटी। अगर किसी को एसिडिटी कंटिन्यू रहती है तो जो अपने स्टमक में, पेट में जो एसिड बनता है उसकी डकारें उसको कंटिन्यू आती रहती हैं और उनके कारण भी क्या है कि गले में खराश उसको पेशेंट्स को कंटिन्यू चलती रहती है। तो थर्ड जो है इम्पोर्टेंट एसिडिटी भी एक इम्पोर्टेंट रीजन है। The last important reason occupation. बहुत बार दोस्तों आपकी ऑक्यूपेशन से भी कुछ प्रोफेशनल जिसको हैजार्ड्स बोलते हैं, लाइक जो लोग प्रोफेशनल सिंगर होते हैं, जो टीचर होते हैं, जो कंटिन्यू बोलते हैं, जिनमें जो है गले का मैक्सिमम यूज आता है, उनको भी गले में खराश की जो है कॉमन प्रॉब्लम रहती है। जो स्मोकिंग करते हैं या जहाँ पे जो है पोल्यूशन ज़्यादा होता है, पोल्यूटेड एरिया होता है, वहाँ पे भी गले की खराश कॉमन जो है पाई जाती है लोगों के अंदर। तो ये तीन चार एक कॉमन जो है इसके रीज़न है गले में खराश के। नाउ इसके बाद में दोस्तों क्या इसका उपचार है? सो, गले में खराश का जो उपचार है उसको अपन दो तरीके से ट्रीट कर सकते हैं, कुछ मेडिकेशंस हैं एंड सेकंड कुछ home remedies हैं। सो, मेडिकेशन में दोस्तों इसमें जब गले में पेन है आपको तो कोमल जो है analgesic like simple paracetamol Dolo 650 tablet आप ले सकते हैं। कुछ एंटीहिस्टामिनिक टैबलेट हैं जो आपको कॉफ है, स्नीजिंग है, उसके प्रिवेंशन के लिए लिए जाती हैं। और कुछ कफ लोजेंज हैं, चूसने की जो गोली है जिसके अंदर जिंजर होता है, हनी होता है, जो आपके थ्रोट में जो स्वेलिंग होती है उसके लिए शूदिंग होती हैं। एंड लास्ट एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स कुछ जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर उसको कंट्रोल करने के लिए दी जाती हैं। बट दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि अगर आपको एंटीबायोटिक डॉक्टर ने फाइव डे की प्रेस्क्राइब की है, यूजुअली देखने को ये मिलता है कि जैसे तीन दिन बाद में पेशेंट्स को रिलीफ हो जाता है and he stop the antibiotic. ऐसा नहीं करना। आपको अगर आपको पाँच दिन का कोर्स है तो अगर एंटीबायोटिक है, डॉक्टर ने डायग्नोस करके दिया है तो आप उसको पूरा फाइव डेज का कोर्स लो, अदरवाइज आपको वो जो बैक्टीरिया है वो उससे रेजिस्टेंट हो जाएगा और आपको फिर वो एंटीबायोटिक आगे फ्यूचर में काम नहीं करेगी। सो, ये है ए, ए, उसका जो है उपचार है, जो treatment है मेडिकेशन से। कुछ home remedies का भी इसमें एक रोल है, जैसे आप स्टीम इन्हेलेशन ले सकते हैं, आप जो है दूध में जो है वो आपको हल्दी डाल के वो भी ले सकते हैं। कुछ तुलसी और जो है अदरक का जो है पानी वो भी ले सकते हैं और गार्गल्स भी कर सकते हैं। तो ये home remedies हैं। सो ये है गले में खराश और sore throat का उपचार। दोस्तों अभी नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, how can we prevent, कैसे sore throat की प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। पहला फर्स्ट उपाय, फ्रिक्वेंटली हैंड वॉशिंग। आपको बार बार, जैसे कोविड में अपने को सिखाया 20 सेकेंड्स तक आपको जब भी आप कोई चीज़ बाहर से कोई खाना खाते हैं, आप कोई जो है अपना फेस वॉश करते हैं, आप किसी से पेशेंट से मिल के आते हैं या कहीं पे भी जाके, तो आप अपना हैंड वॉश करना नहीं भूलें। ये फर्स्ट इम्पोर्टेंट प्रिवेंटिव मेजर है। Second important, you use the mask, wear the mask. आपको मास्क पहनना नहीं भूले, जिससे आपको पोल्यूशन और एलर्जी से बचाव हो सके। थर्ड है आपका गार्गल्स। आप कंटिन्यू जो है जब भी आपको लगे आप गार्गल्स अपना कर सकते हैं। आपको कोई इस चीज़ से एलर्जी है तो अपना एलर्जी प्रोफाइल करा के आप ये पता लगाइए कि कौन सी चीज़ है जिसको आपको एलर्जी रहती है, और जिस चीज़ से आपको एलर्जी है आजकल उसकी इम्यूनोथेरेपी दी जाती है, उसकी वैक्सीन बनती है उस पार्टिकुलर चीज़ की। जैसे आज पूरी दुनिया कोविड की वैक्सीन लगा रही है और एक ब्लड में उसका एंटीबॉडी डेवलप होता है, ऐसे ही उस वैक्सीन को लेने से भी उस एलर्जी से आगे जो है उसके दुष्परिणाम से और बार बार होने से बचा जा सकता है। और इसके अलावा कोई और कारण है, लाइक जैसे कोई नोज़ के अंदर कारण है, कोई आपका जो है नेजल ब्लॉकेज है, उसको भी करेक्शन कराना चाहिए। तो ये हैं इसके बचाव के उपाय। दोस्तों sore throat और गले की खराश से रिलेटेड जो कॉमन हमारे पास पेशेंट्स के सवाल आते हैं कि डॉक्टर साहब इसके लिए क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो आपको नरम चीज़ें होती हैं, जैसे दलिया है, खिचड़ी है, गरम सूप है, ये सब चीज़ें आप ले सकते हो। क्या नहीं खाना चाहिए, इसके अंदर स्पाइसी फूड है, पैक्ड फूड है जैसे चिप्स है और बहुत ठंडी चीज़ें हैं, आइस की चीज़ें हैं, वो आपको अवॉइड करनी चाहिए। एक कॉमन सवाल पेशेंट्स का ये भी होता है, हम कितनी बार गार्गल्स करने चाहिए, तो आपको जो है दो बार एटलीस्ट जो है दो या तीन बार गार्गल्स एनफ है, बहुत कंटिन्यू बार बार गार्गल्स अपने को नहीं करना चाहिए। एंड आपको पानी खूब पीना चाहिए, आपको जो है वार्म वाटर जो है एटलीस्ट एक दो घंटे में एक गिलास आपको लेना चाहिए। सो ये प्रिवेंटिव मेजर हैं और, और जो कॉमन सवाल हैं जो पेशेंट इसके लिए पूछता है। सो आई होप दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि ये गले में खराश से रिलेटेड जो जानकारी है आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। और जाने से पहले आप ये इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें एंड जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करना नहीं भूलें, जिससे आगे वाले वीडियोस का आपको नोटिफिकेशंस मिलता रहे। Thank you.